Hello everyone, this is Purwa और यहाँ पर जिन भी स्टूडेंट्स ने सेंट xaviercollege रांची के intermediate के लिए कोर्सेज के लिए अप्लाई किया था उनके लिए यहाँ पर नोटिस है। देखो, आपको सबसे पहले तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट को खोलना है। वेबसाइट को खोलते ही आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको कहाँ जाना है, न्यू रजिस्ट्रेशन में। ओके, न्यू रजिस्ट्रेशन पर आप लोग जब क्लिक करके स्क्रॉल करोगे तो देखो आपको क्या दिखा आ, बोला जा रहा है, new registration has been closed, log in to download your admit card. यानी कि अब जो भी फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस थी वो फाइनली ख़त्म हो चुकी है। अब कोई भी चांस नहीं है, वन परसेंट भी नहीं कि दोबारा फिर से पोर्टल खोला जाएगा और फिर से री एडमिशन मतलब री रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू होगी। ओके, अब फाइनली आप लोगों का admitcard आ चुका है जो आप लोगों को download करने के लिए बोला जा रहा है। साथ ही यहाँ पर देखिए वो venue for online entrance test is Saint Xavier's College intermediate section. आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम कहाँ होने वाला है, सेंट xaviercollege में ही होने वाला है, intermediate सेक्शन में। तो आप लोग कंफ्यूज मत करना। कॉलेज में हमारा यूजी वाला सेक्शन यानी ग्रेजुएशन का भी है, दो गेट आपको मिलेगा, एक ग्रेजुएशन का और जस्ट उसी के बगल में intermediate का। ऐसे तो आप लोग वहाँ पे गार्डन का लोग रहते हैं तो पूछोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब बोला जा रहा है आप लोगों को, देखो click here to start mock test 29 जुलाई को एक्चुअली आप लोग का एक मॉक टेस्ट भी है। मॉक टेस्ट आपका ये एक तरह से नकली प्रैक्टिस है और इसका इफेक्ट आपका एंट्रेंस एग्जाम पर नहीं पड़ेगा, ये बस प्रैक्टिस के लिए है। ओके, बाकी आपके क्वेश्चन से रिलेटेड बोला गया है कि जैक बोर्ड और जो अदर्स बोर्ड वालों के लिए वाले हैं ना, उनका क्वेश्चन हिंदी में रहेगा। बाकी सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड वालों के लिए जो क्वेश्चन दिया जाएगा वो इंग्लिश में रहेगा, ठीक है। तो चलो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको अपना admitcard download कैसे करना है। तो देखो आपको ये थ्री लाइन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, या फिर आप सिंपली देखो नीचे अगर आपका लॉगिन नहीं दिया है तो फिर आपको यहीं पर क्लिक करना है। तो आपको क्या करना है, आपको ये जो तीन लाइन है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो ऑलरेडी रजिस्टर्ड शो हो रहा है, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। ऑलरेडी रजिस्टर पर जाकर यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर आपको अपना लॉगिन कर लेना है। तो देखो आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी और यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन पर क्लिक कर लेना है सिंपली। इसके बाद आप लोग जब अपना ये खोलोगे ना तो देखो इस तरह से आपके सामने शो होगा। अब मेरे को एक बार पढ़ लेने दो यहाँ पर क्या क्या बोला जा रहा है। तो देखो यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। अब आपको admitcard download कैसे करना है तो आप लोग थोड़ा जूम करके देखो, ये तीन लाइन दिख रहा है, आपको इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर लेना। ओके, क्लिक करने के बाद देखो आपके सामने ये आएगा। यहाँ पर क्या बोला गया है, start mock test, download admit card, renew review information. तो आपको क्या करना है, download admit card के ऊपर जाकर क्लिक करना है। आप download admitcard के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर देखो लाइन से इस तरह से इंफॉर्मेशन बताया गया है, जिसमें आपका रिपोर्टिंग टाइमिंग बता दिया गया है, टेस्ट का डेट देखो कोर्स आर्ट्स है, टेस्ट का डेट आपका चार अग, अगस्त है। गाइस ज़्यादा मतलब कि अब टाइम नहीं बचा आप लोगों के पास। रिपोर्टिंग टाइमिंग आपका नौ बजे से है, क्लोजिंग टाइमिंग आपका नौ पैंतालीस में गेट बंद कर दिया जाएगा। स्टार्ट टाइमिंग ऑफ ड्यूरेशन आपका दस बजे से है और देखो यहाँ पर दस चालीस तक। उसका टोटल क्वेश्चन आपका फोर्टी आ रहा है। टोटल मार्क्स आपका कितना होगा, फोर इंटू फोर्टी पर क्वेश्चन चार मार्क्स का होगा। टोटल क्वेश्चन यानी वन सिक्सटी मार्क्स का होगा। ओके, उसके बाद माइनस मार्किंग देखो नेगेटिव मार्किंग भी है, अगर आपको कोई आंसर नहीं आता होगा तो टिक मत करना, क्योंकि वन मार्क यहाँ पर नेगेटिव है, एक गलत आंसर पर एक मार्क्स आपके काट दिए जाएंगे। ओके, उसके बाद आपका रोल नंबर बता दिया गया है यहाँ पर, जो आपको वहाँ पर जाकर भरना होगा। उसके बाद यहाँ पर देखो download का ऑप्शन दिया होता है, आपको सिंपली ऊपर download के ऊपर क्लिक करना। download पर क्लिक करोगे तो आपका admitcard देखो नीचे यहाँ पर आपका एडमिशन फॉर इतना इतना download admitcard दिखा रहा है, ये ब्लू कलर का दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना। अब देखो क्या बोला जा रहा है, download अगेन, तो इस पर क्लिक करना। चलिए अब मैं आपको admitcard दिखाती हूँ और कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो admitcard पर होते हैं वो एक बार मैं आपको समझा देती हूँ। ओके, यहाँ पर देखो अब यहाँ पर ये admitcard आपका download हो चुका है। अब इसमें आपका रिपोर्टिंग टाइमिंग क्या होगा, आपको कितने बजे जाना है, venue क्या है, सब तो बता ही दिया गया। साथ ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस आपके admitcard में बताए गए हैं, वो मैं आपको एक बार पढ़ के बता देती हूँ। देखो नंबर वन में you will not be allowed to entry allowed entry after the above mentioned reporting time, यानी आप लोगों के admitcard में जो भी एंट्री टाइम है अगर उससे आप लोग लेट जाते हो तो आपको एकदम अंदर घुसने नहीं दिया जाएगा। सेकंड नंबर है आइडेंटिटी प्रूफ को लेकर, you must bring a clear print out of this admit card along with the original copy of any of the following photo IDs, Aadhaar card और student ID card issued by current school college. आपको बोला जा रहा है आपने जो admitcard download किया है इसका एक प्रिंट आउट लेकर जाना है जो क्लियर होना चाहिए, पता चलना चाहिए आपका इन्फॉर्मेशन। साथ ही आपको एक या तो आप आधार कार्ड लेकर जा सकते हो या फिर आपके स्कूल या फिर कॉलेज द्वारा admitcard लेकर जाना है। admitcard आपका टेंथ का, ओके। बाकी अगर इसके अलावा आप लोग कुछ और इलीगल डॉक्यूमेंट लेकर जाते हो तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। थर्ड में है verification by the invigilator. During the online entrance test there the admit card will be separately verified and signed by the invigilator. You need to retain the same for further, uh, further reference. The admit card is issued provisionally uh, if on verification at any stage of the admission process it is found that the candidate does not fulfill any of the eligibility condition. If the information document certificate is found to be incorrect, invalid, uh, notice or further reference.
बोला जा रहा है कि आप लोग जब एग्ज़ाम देने जाओगे तो वहाँ पे जो इन्विजिलेटर रहेंगे वो आपके admitcard को वेरीफाई करेंगे, देखेंगे कि जिसका नाम है, जिस पर्सन का फ़ोटो है, वो खुद चल कर एग्ज़ाम देने आया है या फिर नहीं, आपका डेटा वगैरह मतलब आपका इन्फॉर्मेशन सही है या फिर नहीं। अगर कुछ गलती पाया जाता है तो आपको तुरंत वहाँ से बाहर भेज दिया जाएगा। ओके, फोर्थ में candidates are required to bring their smartphones to give online entrance exam through it. ये मैं अपने लाइफ में admitcard में पहली बार पढ़ रही हूँ जिसमें बोला गया है कैंडिडेट्स को अपना फ़ोन लेकर आना है। हाँ, तो क्या बोला जा रहा है आगे, make sure you your smartphone has proper internet connection, you must be fully it must be fully charge with appropriate battery backup to support the absolute duration of the test. Enter the following link in your Chrome browser. Okay, बोला जा रहा है आपको अपना फ़ोन लेकर जाना है जो पूरा पूरी तरह से चार्ज होना चाहिए आपकी ही सुविधा के लिए, उसमें इंटरनेट अच्छी से चलना चाहिए। उसके बाद बोला जा रहा है ये जो फॉलोइंग लिंक दिया गया है ना, इसको आपको क्रोम ब्राउज़र में ब्राउज करना है, जैसे आप लोग गूगल खोलते हो और कुछ सर्च करते हो ना फेसबुक डॉट कॉम, वैसे ही, ठीक है। तो ये जो लिंक है H T T P P entrance dot exam dot O R G, इससे। फिफ्थ में according to the online entrance test 2022 pattern for multiple choice question students are given 4 marks of each correct answer. There will be, यहाँ पर आपकी मार्किंग को लेकर बोला गया है कि आपका एक आंसर अगर सही होता है तो आपको 4 मार्क्स दिए जाएँगे, यानी एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होगा। और आप अगर गलत आंसर किसी का टिक करते हो तो आपका एक नंबर काट दिया जाएगा, नेगेटिव मार्किंग। ओके, सिक्स में बोला जा रहा है qualifying in the online test, online entrance test does not guarantee automatic entitlement Entitlement to admission. Admission will be based on 10th board result and final merit list will be published on the college. The candidates are required to follow. Okay. The candidates are allowed to open only the test. Okay. पहले तो बोला जा रहा है कि आप लोग अगर एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई कर ले तो इसका मतलब ये नहीं कि आपका एडमिशन हो ही जाएगा, आपका टेंथ का बोर्ड के मार्क्स पे रिजल्ट डिपेंड करता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप लोग एंट्रेंस एग्जाम निकाल लोगे और आपका जो क्राइटेरिया है सब्जेक्ट को लेकर उससे मैच ही नहीं कर रहा है या फिर परसेंटेज वगैरह, तो आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। सबसे पहले देखा जाएगा, उसके बाद ही आपको एडमिशन दिया जाएगा। ओके, फिर सबसे लास्ट में बोला जा रहा है आपको, एक तो बोला जा रहा है कोविड प्रोटोकॉल, मतलब वही मास्क वगैरह लेकर जाना, ब्ला ब्ला। उसका एट में है the applicants is allowed to open only to the test website exam if found invoking any other website will be immediately disqualified. आप लोग जब फ़ोन लेकर कॉलेज जाओगे ना और एंट्रेंस एग्जाम दे रहे होगे तो आपको केवल एक ही वेबसाइट खोलना है जो कि एग्ज़ाम वाला वेबसाइट है। इसके अलावा आप लोग दूसरे किसी वेबसाइट को ब्राउज़ करते मिलते हो, किसी दूसरा टैब आपके फ़ोन में खुला रहेगा तो आपको तुरंत डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। यानी कि समझ रहे हो स्टूडेंट्स, आपको मैं इन कंक्लूड करूँ तो आपके admitcard में आपका डेट, टाइमिंग सब चीज़ बता दिया गया, कितने मार्क्स का आएगा वो भी बता दिया गया, कैसे आपको जाना है, क्या क्या फॉलो करना है, सब चीज़ बता दिया गया, ठीक है। बाकी अभी आप लोगों के पास ज़्यादा टाइम नहीं है, तीन से चार दिन तक का ही है। तो जो भी कोर्स आपने सेलेक्ट किया है नाइन और टेन अच्छे से एक बार रिवीजन कर लो, बेसिक बेसिक पढ़ लो, ठीक है, ऊपर ऊपर से पढ़ लो। एमसीक्यू है तो देख लो, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग मतलब समझ ही रहे हो, एमसीक्यू में वन वर्ड वाला टाइप है तो ऊपर ऊपर से देखो, जिस भी क्वेश्चन के एमसीक्यू बनते हैं आपके सब्जेक्ट नाइन टेन से, तो वो सब एक बार शॉर्ट में देख लो। बाकी क्वेश्चन ईजी रहेगा, आप लोग बस रेगुलर पढ़ाई करो, ठीक है। और कुछ दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you.